हेलो डियर स्टूडेंट्स, हम सब जानते हैं कि physics सब्जेक्ट ऐसा होता है जो पढ़ने में थ्योरी तो बहुत अच्छी होती है, काफ़ी नई नई चीज़ें जानते हैं, लेकिन जब उसमें क्वेश्चन सॉल्व करने की बारी होती है तो सबको डिफिकल्टी उसमें फील होता है। सवाल क्या होता है कि हम इस, क्या इस प्रॉब्लम को ओवरकम कर सकते हैं, क्या एक सिस्टमेटिक स्ट्रेटजी का यूज़ करके हम क्वेश्चन सॉल्व करने में प्रो बन सकते हैं? जो सवाल हम पढ़ते हैं उसको कैसे कंप्रीहेंड करें और एक्यूरेसी मेरा कैसे बढ़ पाए, क्योंकि और कैलकुलेशन भी होता है, थ्योरी भी होता है और इसमें कॉन्सेप्ट भी होता है, तीनों की जगह कंबाइन करना पड़ता है तब जाके हमारा क्वेश्चन बनता है। तो एक प्रूवन रूल है, थ्री स्टेप मेथड होता है, अगर आप इसको फॉलो करते हैं तो आप किसी तरीके के किसी भी स्टेज में हो, किसी तरह का दिक्कत हो, आप उसको ओवरकम कर सकते हैं। स्टेप का सबसे पहला काम यह है कि जो स्टार्टिंग में अगर आपसे क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो पाता है तो थोड़ा सा स्लो जाना है, सवाल बनाने में बहुत ज्यादा फास्ट नहीं करना है, बहुत ज्यादा क्वेश्चन एक साथ में कलेक्ट नहीं करना है, कुछ सर्टेन अमाउंट ऑफ क्वेश्चन ही पर डे प्रैक्टिस करना है और थोड़ा अपने स्पीड को स्लो रखना है। फिर धीरे धीरे ग्रेजुअली आप काम करेंगे तो आपका जो स्पीड हो जाएगा वो इंप्रूव कर जाएगा। सबसे पहला काम ये होता है कि जब भी क्वेश्चन हम पढ़ते हैं तो कभी कभी तेजी और काफी जल्दी के चक्कर में हम सवाल को पूरा अच्छे से पढ़ नहीं पाते हैं। आप सवाल को कम से कम दो बार पढ़े अच्छे से और समझे कि सवाल कहना क्या चाह रहा है, उसके लैंग्वेज को कॉम्प्रीहेंड करें। और इसमें होता है कि स्टार्टिंग में आपको कॉम्प्रीहेंशन में थोड़ी दिक्कत होगी तो सिंपल सवालों को पढ़ के उसको एनालाइज करें कि सिचुएशन में कहना क्या चाह रहा है, इसमें क्या हो रहा है, किस तरीके से हो रहा है, उस पर थोड़ा सा टाइम दे तो उसको आप कंप्रीहेंड अच्छे तरीके से कर पाएंगे। नेक्स्ट होता है कि जैसे ही आप कंप्रीहेंशन कर लेते हैं उसके बाद होता है कि उस पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट में, क्वेश्चन में कहाँ का कॉन्सेप्ट यूज हो रहा है, ये आपके दिमाग में क्लिक हो रहा है कि नहीं हो रहा है। थोड़ा सा बैठ के अगर क्वेश्चन को दो बार पढ़ते हैं और आपने उस चैप्टर का थ्योरी पढ़ा हुआ है तो ये रिलेट हो पाएगा कि हाँ ये जो पर्टिकुलर क्वेश्चन है वो हिस्से से है। फॉर एग्जाम्पल आपने मोशन की बात कर रहे हैं तो आप पढ़ेंगे सवाल तो वो पता चल जाएगा कि सवाल यूनिफॉर्म मोशन का है कि नॉन यूनिफॉर्म मोशन का है। और जैसे ही कॉन्सेप्ट पता चल गया कि दोनों का कॉन्सेप्ट लिखेंगे कि जो यूनिफॉर्म मोशन है तो उसमें तीन इक्वेशन होता है, नॉन यूनिफॉर्म है तो सिंपल सा डिफरेंशिएशन एंड इंटीग्रेशन करके हमारा काम हो जाता है। इसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज होता है कि अगर ये दो भी सही हो जाए, तीसरे वाले हिस्से पे काम नहीं करते हो तो आपका कभी भी आंसर एग्जैक्ट नहीं आएगा। वो होता है हमारा एक्यूरेट कैलकुलेशन। कैलकुलेशन को एक्यूरेट करने के लिए ये धीरे धीरे वो चीज़ है जो इंप्रूव होता है, एक दिन में होता नहीं है। आप हो सकता है कि सब कुछ सही पढ़ते हैं, सही से लगाते हैं, फिर भी आपका फाइनल आंसर गलत हो जाता है। इसके लिए जो कैलकुलेशन का स्टेप होता है उसको थोड़ा सा स्लोली करना है और एकदम स्टेप बाय स्टेप उसको लिखना है। स्टार्टिंग टाइम में एक भी स्टेप स्किप नहीं करना है। और जब जैसे जैसे समय के साथ आप चीज़ों को रिपीट करते जाएंगे फिर आप देखेंगे कि कैलकुलेशन का जो स्टेप्स होता है आपका कम हो जा रहा है। सवाल को बहुत जल्दी में आप रीड करके कॉम्प्रिहेंशन में मोड में चले जाते हैं, चीज़ों को समझ पाते हैं और उसमें जो यूज होने वाला कॉन्सेप्ट होता है वो आपके दिमाग में जल्दी से हिट करता है। बस इन्हीं तीन स्टेप को धीरे धीरे करना है, थोड़े पंद्रह बीस दिनों के लिए करना है, कुछ एक सवालों के साथ एक्सपेरिमेंट करना है और धीरे धीरे देखेंगे आपकी आपका स्पीड, एक्यूरेसी और जो स्ट्राइकिंग एबिलिटी होता है, जल्दी से जो भी क्वेश्चन पूछा जा रहा है आपके दिमाग में हिट हो जाएगा। And hope this will work to and help you to enhance your ability to solve the question. Wish you all the best.